नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारी एक और लाइव क्लास में। तो कैसे हैं सब लोग? एकदम बढ़िया। तो पढ़ाई अच्छी चल रही है, नहीं चल रही है? पिछली छह क्लासेस मैंने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से पढ़ा दिया है, उम्मीद है सारी चीज़ें एक एक करके क्लियर हो रही होंगी, है ना? मैं बता रहा हूँ कि हिंदी की अंतिम क्लास आते आते आप लोग को हिंदी व्याकरण में कभी भी दिक्कत नहीं होगी। आप लोग ये वाला वीडियो देख रहे हैं, ये मेरा मानना है, आप लोग का भी यही मानना होगा, यही पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आप लोग भी चल रहे हैं। तो आज का हमारा जो डे है, वो हमारा डे कौन सा है? तो आज हम लोग का डे है सेवन, ठीक है? दिन कौन सा है आज? सातवां दिन है, तो सातवें दिन की क्लास चल रही है। बात करेंगे तो कल मैंने आप लोगों को लिंग तक पढ़ा दिया था, ठीक है? कल मैंने आप लोगों को लिंग तक पढ़ा दिया था। लिंग में कोई दिक्कत, कल की अगर क्लास रिवीजन करी जाए तो लिंग में मैंने बता दिया था कि स्त्रीलिंग पुल्लिंग दो तरीके के लिंग होते हैं, और लिंग को पहचानने का तरीका क्या है कि उनको हम अगर क्या करें, प्रयोग कर दें किस पर, वाक्य पर। पहचाना कैसे जाता है? क्रिया के आधार पर। याद रखिएगा, कभी भी ऐसे भी प्रश्न पूछ लेगा कि लिंग किससे पहचाना जाता है, तो क्रिया से पहचाना जाता है, ठीक है? जैसे जाता है, जाती है, नहाता है, नहाती है, ऐसे करके भी हम लोग पहचानते हैं। ये हो गया हमारा रिवीजन। अब हम आते हैं अपनी क्लास पर, आज वाली क्लास पे। यानी एक चीज बच गई है हमारी, वो कौन सी है? कारक, ठीक है? क्योंकि कल कारक नहीं हो पाया था, समय ज्यादा हो गया था। तो सभी लोग आ जाएं, आज कारक पढ़ते हैं और कारक के साथ मैं आज प्रैक्टिस कराऊंगा आप लोगों को किसकी। आज हम लोग प्रैक्टिस करेंगे अविकारी शब्दों की भी। याद रखिएगा, जो अविकारी शब्द हम लोग पढ़े हैं उसकी हम लोग आज प्रैक्टिस भी करेंगे। सभी लोग इसको दिमाग में बैठा लें। पहले कारक समझ लेते हैं। देखिए, अगर हम बात करते हैं कारक की, तो हिंदी में अगर हम बात करें तो हिंदी में कारक हमारे दोस्तों कितने प्रकार के, बोलिएगा, कारक हमारे कितने प्रकार के? आठ, ठीक है। मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है, लिखिए, अब लिखिए, इस मुंह से निकला आज लिखेंगे। मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है, एक चांद का टुकड़ा रहता है। मैंने बोला है सरस्वती मैया थोड़ी सी हम पे यहाँ पे कमजोर है हाथों में, लेकिन हाँ कह सकते हैं आवाज मधुर है, ठीक है। मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है, इसमें आपको कौन सा कारक अगर पूछ लेगा तो बताएंगे। मैं बता रहा हूँ बहुत प्रैक्टिकली हम लोग पढ़ेंगे। इसमें बताइएगा कौन सा कारक। यहां पर देखिए, अगर हम बात करें, यहां पर अगर मैं बात करूं मे में, ठीक है, अगर यहाँ पर मैं बात करूं मे में, यहां देख रहे हैं तो यहाँ पर मे पे पर, ठीक है, तो यहाँ पर जब भी मे पे पर आएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अधिकरण कारक। ये गाना सुना है ना आप लोगों ने, मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है, इस तरीके से। चलिए, ये अधिकरण हो गया। अब बात करेंगे संबोधन की बात, ठीक? किसकी बात करेंगे? संबोधन। संबोधन माने समझ रहे हैं? संबोधन का मतलब होता है किसी चीज को बुलाना, यानी अगर हम किसी को बुलाते हैं तो वहां पे संबोधित करते हैं, ठीक है। अगर हम किसी को बुलाते हैं तो वहां पे क्या करते हैं? संबोधित करते हैं। यहाँ पे क्या आएगा? संबोधन। या से सुनिएगा, संबोधन में क्या होता है? किसी बोला हे सुनो, बोलते ना हे, और क्या कहते हैं? अरे ये क्या हो गया है, अरे, ठीक, विस्मयादिबोधक चिन्ह भी हो जाता है। ओ, इस तरीके का जो है हे रे अरे, हे रे अरे, यहाँ पे रे भी हो जाता है, ठीक है। तो ये सब जो है, ये सब हमारे किसमें आ जाते हैं? संबोधन में आ जाते हैं, याद रखिए। संबोधन। आओ पढ़ते हैं। लिख लिया, लिख लिया नहीं लिख लिया? कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान संबंध काका काकी बना के अधिकरण में भी पर में पेपर पे है, ठीक है। कहेंगे ये जबरदस्ती का है लिखवा लिए, तो ध्यान से सुनो, ऐसे है नहीं, मैं कोई भी काम ऐसे नहीं करवाता हूँ। मैं यहाँ पर अगर कोई एग्जाम्पल भी देता हूँ, कुछ भी मैं बात करता हूँ, तो कहीं ना कहीं किसी न किसी काम का होता है, ठीक। यहाँ पर देखिए, कर्ता ने कर्म को करण से, तो यहाँ पे कहानी याद रखिएगा, कहानी याद रखिएगा। सुनिए, एक कर्ता नाम का लड़का था, पहले यहाँ पे पात्र देखिए कितने हैं, ये स्टोरी है, स्टोरी में पात्र कौन कौन से देखिए। देखिए एक कर्ता था, कर्ता ने क्या किया? कर्म को, ठीक है, यहाँ पर एक कर्ता था, यहाँ पर एक कर्ता था और कर्ता ने कर्म को करण से, ये करण क्या हो गया? तीसरा। यहाँ पर पात्र देखिएगा, ये पहला पात्र है, ये दूसरा पात्र है, ये तीसरा पात्र है, ठीक है। कर्ता नाम का लड़का था, कर्म नाम की लड़की थी, ठीक है, और कर्म को करण से संप्रदान दिला दिया। संप्रदान मतलब क्या होता है, आप समझ लीजिए संपत्ति टाइप, ठीक है। संप्रदान कहते हैं ना, संपदा, जैसे संपदा से याद रखिएगा संप्रदान, ट्रिक बता रहा हूं याद करने का तरीका, तो संपदा याद रखिएगा। संपदा के लिए देखिए, कर्ता नाम का लड़का था, कर्म नाम की लड़की, कर्म नाम की लड़की थी, ठीक है। तो कर्ता नाम का लड़का जो था, कर्म नाम की लड़की को क्या किया? करण से, कर्म नाम की लड़की को क्या किया? करण से संप्रदान के लिए क्या कर दिया? अपादान कर दिया। अपादान माने अलग कर दिया। अपादान का अर्थ क्या है? अलग कर दिया। अब कहानी रोचक होने लगी, ठीक है, कि कर्ता नाम का एक लड़का था, एक लड़का था कर्ता जिसका नाम था, कर्म नाम की लड़की थी, ठीक है। वो कर्ता ने क्या किया कि कर्ता ने कर्म को करण से, कर्ता ने कर्म को क्या किया? करण से संप्रदान के लिए, यानी संपदा के लिए, धन दौलत के लिए, संप्रदान के लिए अपादान से अपादान से क्या किया? देखो अब यहाँ पे देखो, अपादान से, अपादान से अलग किया, ठीक है, अपादान से यहाँ पे ब्रैकेट में लिखेंगे ना अलग होने के अर्थ में, तो अपादान से अलग, अपादान से अलग किया। और ध्यान से सुनो रोचक कहानी, अपादान से अलग तो किया, फिर क्या किया? खुद का संबंध बना दिया काका काकी वाला, ठीक है, खुद का संबंध बना लिया। कितना चालू लड़का था कर्ता, कर्ता क्या था? कर्ता ने कर्म नाम की लड़की को करण से अलग कर दिया। देखो कर्ता ने कर्म को करण से किसके लिए? संप्रदान के लिए, संपदा के लिए, धन दौलत के लिए अपादान से अलग कर दिया और खुद का संबंध बना दिया। और क्या कर लिया? उसी संपदा पर, उसी संपत्ति पर अधिकार कर लिया। क्या कर लिया? अधिकार कर लिया, अधिकरण हो गया वहां पे। समझ में आया कुछ? क्या कर लिया? अधिकार कर लिया, अधिकरण हो गया। किस पर? मे पे पर, उसके दौलत पर। क्या कर लिया? उसके दौलत पर अधिकार कर लिया। और फिर ये जो था बचा जो करण, करण था ना, करण अपने आप को करण अर्जुन, तो करण ये क्या करने लगा? बोला है संबोधन करने, अरे ये क्या हो गया, क्या से क्या हो गया, देखते देखते, है ना। तो यहाँ पर अरे ओ अरे ऐसा करके बोलो, समझ में आया कुछ? मैं ये कहानी बता रहा हूँ, इसका मतलब है कि याद कर लो, ठीक है, ऐसे मजाक करने के लिए नहीं, याद करने के लिए मैं ये कहानी बताया, ठीक है। समझ में आया? बोलो बोलो हाँ। <laughs> समझ में आया ना? तो देखिए, और मैं बता रहा हूं कि मैं फिर से हिंदी लिटरेचर की मैं कंप्लीट क्लास पढ़ाने वाला हूं जल्दी। जितने लोग अगर टीजीटी पीजीटी की तैयारी करने वाले हैं और एडेड स्कूल की तैयारी कर रहे हैं या हिंदी लिटरेचर में यूपीएससी या यूपीपीसीएस में भी अगर आप लोग चाहते हैं कि हिंदी लिटरेचर ऑप्शनल लें, तो एकदम पूरी तरीके से ज्वाइन कर लेना। बैच आएगी, मैं अनाउंसमेंट करूंगा उसका, ठीक है। आपको ऐप पे मिलेगा, आपको बताया जाएगा। बाकी कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से संबंध बना दिया काका काकी वाला, और फिर उसकी संपत्ति पर अधिकार कर लिया। संपत्ति पर देखिए पर अधिकार कर लिया, ठीक है, किस पर अधिकार कर लिया? पर। फिर संबोधन वो जो रह गया वो पछताता रह गया, ठीक है, हो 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 गया उसके साथ। समझ में आया? समझ में आ गया होगा आप लोग।